Hey everyone, welcome to Raj Economics and Commerce classes. मैं हूं नीरज कुमार और आज है आपका 45 डे चैलेंज का डे नंबर 8। टारगेट है हमारा UGC NET 2024। अगर आप इकोनॉमिक्स के स्टूडेंट हैं तो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सीरीज मैं चला रहा हूं जो कि ये 45 डे चैलेंज। इसमें अभी फिलहाल इंपॉर्टेंट टॉपिक्स डिस्कस कर रहा हूं, एवरग्रीन टॉपिक्स जो अक्सर सवाल जिससे एग्जाम में पूछता है। इसके बाद मैं डिस्कस करने वाला हूं आपका previous year questions and then हम लोग डिस्कस करेंगे expected MCQs from each unit of the economics, ठीक है ना। तो आज के इस टॉपिक में मैं डिस्कस कर रहा हूं multipliers in Economics. आपको पता होगा इकोनॉमिक्स में काफी सारे मल्टीप्लायर टर्म यूज होते हैं, जैसे इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर हो गया आपका, बैलेंस बजट मल्टीप्लायर हो गया, ठीक है, टैक्स मल्टीप्लायर हो गया, सुपर मल्टीप्लायर हो गया। तो इन सबको डिस्कस करेंगे, ये आपके एग्जाम के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आगे बढ़ने से पहले एक इंफॉर्मेशन, अगर आप रांची से हैं और ऑफलाइन क्लासेस करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप हमारा सेंटर विजिट कर सकते हैं। नंबर दिया हुआ है स्क्रीन पे, नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं। B economics, M A economics, UGC NET, JET, CUET UG, PG, इन सब का क्लासेस यहाँ पे चलता है इकोनॉमिक्स और कॉमर्स का, है ना। तो जो भी क्लास करना चाहते हैं वो काइंडली यहाँ पे कांटेक्ट कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। <clears throat> अगर मल्टीप्लायर की बात करें, सबसे पहला ये जो टर्म है यूज किया गया किसके द्वारा, ये यूज किया गया काहन के द्वारा, ठीक है, 1931 में। इन्होंने जो मल्टीप्लायर यूज किया था उसे बोला था एम्प्लॉयमेंट मल्टीप्लायर। और भाई एम्प्लॉयमेंट मल्टीप्लायर क्या होता है कि impact on total employment with increase in primary employment, ठीक है। अगर किसी को एम्प्लॉयमेंट मिले, प्राइमरी एम्प्लॉयमेंट मिलने से और टोटल एम्प्लॉयमेंट में क्या चेंजेस आता है, ठीक है, इसके बारे में काहन ने बतलाया था। इसको डिटेल में जानने की आवश्यकता हमें नहीं है, बस याद रखिएगा multiplier first given by professor Kahan 1931, जिसे कहा जाता है एम्प्लॉयमेंट मल्टीप्लायर, ठीक है। इंपॉर्टेंट है आपका यहां से फ्रॉम फर्स्ट इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर, ठीक है। ये कंसेप्ट दिया किसने, प्रोफेसर जॉन मैनार्ड केन्स ने, जेम केन्स ने, ठीक है। इसको क्लोज्ड इकोनॉमी मल्टीप्लायर के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। ये क्या दिखाता है, ये दिखाता है change in income due to change in investment. जब इन्वेस्टमेंट में चेंज हो तो इनकम में कितना चेंजेस हुआ। क्योंकि ये माना जाता था कि इनकम में जब चेंज, जब इन्वेस्टमेंट में चेंजेस होता है ना, तो इनकम मल्टीपल टाइम में चेंज होता है। जैसे मान लीजिए एक हजार रुपया इन्वेस्टमेंट चेंज हुआ, ठीक है, मल्टीप्लायर का फॉर्मूला क्या है, Change in Y by change in I, ठीक है। अगर इनकम 4000 बढ़ गया, कब? Due to increase 1000 increase in investment, तो कितना हुआ? 4, मतलब इन्वेस्टमेंट का 4 गुना इन्वेस्ट, अ, जो है इनकम बढ़ा है, ठीक है ना। इसी को हम लोग के बराबर जो है, अ, रिलेशन जब बताते हैं एमपीसी, एमपीसी, एपीसी, एमपीसी, तो हम लोग बोलते हैं 1 माइनस बी, जहाँ वन, जहाँ बी का मतलब क्या है? बी का मतलब है एमपीसी। इसको हम लोग 1 बाय एमपीएस भी लिख सकते हैं, ठीक है। ध्यान रखिएगा, जो, अ, एमपीसी होता है उसका वैल्यू किसके बीच में लाई करता है? 0 से 1 के बीच में लाई करता है, ठीक है। तो अगर एमपीसी 0 हुआ तो multiplier 1 होगा, अगर एमपीसी 1 हुआ तो multiplier इनफाइनाइट होगा, ठीक है। मतलब multiplier का वैल्यू 1 से इनफाइनाइट के बीच में लाई करता है, है ना। ध्यान रखिएगा, रिलेशन की जब बात करें, जब एमपीसी बढ़ेगा तो multiplier बढ़ेगा। क्या होगा? जब एमपीसी बढ़ेगा तो multiplier का वैल्यू भी बढ़ेगा, जब एमपीसी हमारा घटेगा तो multiplier का भी वैल्यू घटेगा। मतलब एमपीसी और मल्टीप्ल-, इन्वेस्टमेंट multiplier के बीच में कैसा संबंध होता है? पॉजिटिव रिलेशन होता है, ठीक है। वहीं एमपीएस की बात करें, जब एमपीएस बढ़ेगा तो multiplier का वैल्यू घटेगा, और जब एमपीएस का वैल्यू घटेगा तो multiplier का वैल्यू बढ़ेगा। मतलब मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू सेव और multiplier के बीच में कैसा रिलेशन होता है? इनवर्स रिलेशन पाया जाता है, ठीक है ना। कुछ अजम्पशन है। अजम्पशन क्या है? एमपीसी को कांस्टेंट माना गया है, क्लोज्ड इकोनॉमी है, ये केन्स का कंसेप्ट है ना, क्या इन्वेस्टमेंट multiplier जो केन्स ने दिया, right. Ignored induced investment and accelerator effect, इन्होंने सिर्फ और सिर्फ ऑटोनॉमस इन्वेस्टमेंट को कंसीडर किया है, इंड्यूस्ड इन्वेस्टमेंट और एक्सेलरेटर को कंसीडर नहीं किया है, ध्यान रखिएगा। Excess capacity in consumer goods industry, जो कंज्यूमर गुड्स इंडस्ट्री वहां पे एक्सेस कैपेसिटी पाया जाता है। No excess capacity in production sector, जो प्रोडक्शन सेक्टर है वहां पे किसी भी प्रकार का एक्सेस कैपेसिटी नहीं है। ये सारे अजम्पशन है केन्स के multiplier का, ठीक है। क्या फीचर्स है भाई केन्स के इन्वेस्टमेंट multiplier का? कहता है higher MPC implies higher value of multiplier. मैंने अभी तो कहा था कि जब एमपीसी बढ़ेगा multiplier भी बढ़ेगा। Multiplier can reduce due to leakage like saving, government taxes, imports, ठीक है। देखो जब इन्वेस्टमेंट हुआ लोग सेव करने लगे ज्यादा, मैंने कहा था ना एमपीसी के साथ इनवर्स रिलेशन होता है multiplier का, ठीक है। ये लीकेज का काम करता है सेविंग, या गवर्नमेंट टैक्स लगा दिया तो वो लीकेज का काम करेगा, हम इंपोर्ट कर लिए तो लीकेज का काम करेगा।
वैल्यू ऑफ multiplier जो है लाइज करे किसके वन एंड इन्फिनिटी। अभी तो मैंने रीजन बता ही दिया था, वन टू इन्फिनिटी के बीच में लाई करता है, ठीक है ना। चलिए, तो ये हमारा investmentmultiplier था, मुझे उम्मीद है इसमें कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है फॉरेन ट्रेड multiplier. देखिए फॉरेन ट्रेड multiplier का मतलब कहता है कि जब एक्सपोर्ट चेंज होगा तो इनकम कितना चेंज होगा। क्या बताता है? जब एक्सपोर्ट होगा, हम लोग जब सामान, मतलब मेरा सामान जब फॉरेनर परचेज करेंगे, ठीक है, एक्सपोर्ट होने से इनकम में क्या इंपैक्ट पड़ेगा, ठीक है, that is by how much does income increase, means how much income increases due to increase in export, उसी का जो रेशियो होगा वो क्या कहलाता है, फॉरेन ट्रेड multiplier, ठीक है ना। कहता है ओपन इकोनॉमी का अजम्पशन है, work in both forward and backward direction, मतलब फॉरवर्ड बैकवर्ड दोनों में काम करेगा, मतलब एक्सपोर्ट घटेगा तो इनकम कितना घटेगा, ये हो गया बैकवर्ड, एक्सपोर्ट बढ़ेगा तो इनकम कितना बढ़ेगा, ये हो गया फॉरवर्ड multiplier, ठीक है। एक्सपोर्ट्स आर ऑटोनोमसली डिटरमाइंड, मतलब एक्सपोर्ट जो स्वतंत्र रूप से डिटरमाइन होता है। Imports are a positive function of income, देखिए जो <coughs> इंपोर्ट हमारा होगा वो पॉजिटिव फंक्शन हो किसका, इनकम का, ठीक है ना। पांचवा नंबर क्या है, consumption is directly related to income, मतलब जब इनकम बढ़ेगा तो कंजम्पशन बढ़ेगा। नो एक्सेलरेटर, ठीक है, no government taxes, fixed exchange rate, ये सारे हमारे अजम्पशन लिए गए हैं किसमें, फॉरेन ट्रेड multiplier के अंतर्गत, ठीक है ना। ध्यान रखिएगा फॉरेन ट्रेड multiplier का फॉर्मूला है change in income due to change in export, delta Y बटा डेल्टा एक्स, डेल्टा एक्स का मतलब यहाँ पे क्या है, change in export, delta Y का मतलब चेंज इन इनकम। इसी को जब हम लोग सिंप्लीफाई करते हैं तो बन जाता है हमारा formula one by M P M plus M P S, ठीक है। मतलब मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू इंपोर्ट और मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू सेव। देखिए ये दोनों अगर बढ़ेगा ना तो फॉरेन ट्रेड multiplier का वैल्यू घटेगा, और जब ये दोनों घटेगा तो फॉरेन ट्रेड multiplier का वैल्यू बढ़ेगा। एक इंपॉर्टेंट नोट है, केन्सियन multiplier ग्रेटर होता है किससे, फॉरेन ट्रेड multiplier से। ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट टर्म है, याद रखिएगा, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट है supermultiplier। देखिए supermultiplier का टर्म था वो हिक्स ने दिया था, ठीक है। उनका कहना क्या है कि जब ऑटोनॉमस इन्वेस्टमेंट चेंज होता है तो इनकम चेंज होता है, और जब इनकम चेंज होगा तो इंड्यूस्ड इन्वेस्टमेंट चेंज होता है। केन्स ने सिर्फ कंसीडर किसको किया था, ऑटोनॉमस इन्वेस्टमेंट को। हिक्स ने क्या कहा, भाई ऑटोनॉमस इन्वेस्टमेंट चेंज होगा तो इनकम चेंज होगा, और जब इनकम चेंज होगा तो इंड्यूस्ड इन्वेस्टमेंट चेंज होगा, ठीक है।
यहाँ आई बराबर ए प्लस आई वाई है, यहाँ पे आई का मतलब इंड्यूस्ड इन्वेस्टमेंट, ठीक है, आई जो है प्रोपेंसिटी टू इन्वेस्ट है, क्लियर, वाई है इनकम, ए जो हमारा ऑटोनॉमस इन्वेस्टमेंट, ठीक है। सुपर मल्टीप्लायर का फॉर्मूला है one by MPS minus MPI, ठीक है, मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू इन्वेस्ट है हमारा एमपीआई और मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू सेव है एमपीएस। ये सुपर मल्टीप्लायर का फॉर्मूला होता है। ध्यान रखिएगा, super multiplier will be greater than investment multiplier given by Keynes, ठीक है, सिंपल सी बात है ना। यहाँ पे ऑटोनॉमस इन्वेस्टमेंट के साथ साथ इंड्यूस्ड इन्वेस्टमेंट दोनों को लिया है तो वो ग्रेटर तो उसका वैल्यू आएगा ही आएगा। आपको याद क्या रखना है, याद रखना है कि केन्स ने सिर्फ और सिर्फ कंसीडर किया किसको, केन्स ने सिर्फ ऑटोनॉमस इन्वेस्टमेंट को कंसीडर किया। हिक्स ने सुपर मल्टीप्लायर में ऑटोनॉमस इन्वेस्टमेंट और इंड्यूस्ड इन्वेस्टमेंट दोनों को कंसीडर किया और इसका फॉर्मूला क्या है, one by MPS minus MPI. इतना सवाल आपका एग्जाम में इससे आ सकता है, ठीक है ना। नेक्स्ट है बैलेंस्ड बजट मल्टीप्लायर। तो बैलेंस्ड बजट मल्टीप्लायर जानने के पहले समझ लीजिए कुछ, अ, अजम्पशन है। Taxes are only autonomous and lump sum, taxes जो ऑटोनॉमस है, ठीक है। Government purchases of goods and services are included and not the transfer payment. जो सरकार गुड्स एंड सर्विसेज परचेज करती है उसको शामिल करते हैं, ट्रांसफर पेमेंट को नहीं, मतलब, अ, अगर हम लोग पेंशन वगैरह दे रहे हैं उसको नहीं। Government expenditure tax do not affect investment activity, मतलब सरकार जो खर्च करती है उसे या फिर टैक्स लगाती है उससे किसी भी प्रकार का लोगों का इन्वेस्टमेंट एक्टिविटी अफेक्ट नहीं होता है। ये बैलेंस बजट मल्टीप्लायर का अजम्पशन है, ठीक है। अब सवाल है यहाँ पे दो टर्म इन्होंने यूज किया मेनली, गवर्नमेंट परचेजेस मल्टीप्लायर काम करेगा और टैक्स मल्टीप्लायर काम करेगा, ठीक है। क्या है भाई, गवर्नमेंट परचेज मल्टीप्लायर का मतलब होता है change in income due to change in government expenditure. जब सरकार खर्च करती है उसके कारण इनकम में क्या चेंजेस आता है, फॉर्मूला है delta Y by delta G, है ना, ये गवर्नमेंट परचेजेस का मल्टीप्लायर है, है ना, one by one minus B, B मतलब एमपीसी, ठीक है। वहीं टैक्स मल्टीप्लायर का मतलब होता है change in income due to change in taxes, है ना, ये निगेटिव होता है, निगेटिव माइनस बी बटा वन माइनस बी लिया गया क्योंकि जब टैक्स बढ़ता है तो इनकम घटता है, ठीक है। ये हमारा हो गया टैक्स मल्टीप्लायर, क्लियर। याद रखिएगा टैक्स मल्टीप्लायर लेस होता है गवर्नमेंट मल्टीप्लायर से, मतलब गवर्नमेंट मल्टीप्लायर ग्रेटर होगा टैक्स मल्टीप्लायर से, ठीक है। तो हम लोग पढ़ रहे हैं बैलेंस्ड बजट मल्टीप्लायर, तो बैलेंस्ड बजट मल्टीप्लायर जो होता है वो होता है sum of government purchase multiplier plus tax multiplier, दोनों का समेशन। दैट इज, देखिए बैलेंस्ड बजट मल्टीप्लायर, इसका अर्थ क्या हुआ, गवर्नमेंट मल्टीप्लायर मतलब government expenditure multiplier plus tax multiplier. तो क्या था one by one minus B, ये की क्या था हमारा गवर्नमेंट, अ, गवर्नमेंट परचेज मल्टीप्लायर और tax minus one by one minus B, sum कर देंगे आपका वैल्यू आएगा वन के बराबर, ठीक है।
ध्यान रखिएगा इसमें हम लोगों ने टैक्स मल्टीप्लायर में क्या माना है कि जो टैक्सेस है वो ऑटोनॉमस है, लेकिन अगर टैक्स इंड्यूस्ड हो या प्रोपोर्शनल टैक्स हो तो वहां पे टैक्स मल्टीप्लायर का फॉर्मूला ये हो जाएगा minus B by one minus B minus B T, B का मतलब एमपीसी, टी का मतलब टैक्स रेट, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं यहां तक। चलिए नोट करने की बात है, कहता है balance budget multiplier is equal to one only in case of lump sum taxes. जब लमसम टैक्स हो, ऑटोनॉमस टैक्स हो, ठीक है, तो वैसे सिचुएशन में ही बैलेंस बजट मल्टीप्लायर का वैल्यू वन आएगा। अगर प्रोपोर्शनल टैक्स हो तो बैलेंस्ड बजट मल्टीप्लायर का वैल्यू लेस देन वन होगा। ध्यान रहे क्या बोला मैंने, बैलेंस्ड बजट मल्टीप्लायर का वैल्यू वन सिर्फ तब होता है जब लमसम टैक्स लगाया जाता हो, लेकिन अगर प्रोपोर्शनल टैक्स हो तो बैलेंस्ड बजट मल्टीप्लायर का वैल्यू लेस देन वन होगा। सवाल इससे अक्सर आता है आपके एग्जाम में, ठीक है ना। चलिए आगे क्या है, स्टैटिक एंड डायनामिक मल्टीप्लायर। देखिए स्टैटिक मल्टीप्लायर जो केन्स का मल्टीप्लायर था, स्टैटिक मल्टीप्लायर का मतलब होता है जो लॉजिकल मल्टीप्लायर, मतलब कहता है ना कि जब, जब इन्वेस्टमेंट चेंज होगा और इन्वेस्टमेंट में चेंज होने के कारण इमीडिएट इफेक्ट पड़े इनकम पे, तो उसको बोलते हैं स्टैटिक मल्टीप्लायर। केन्स का जो इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर था वो था स्टैटिक मल्टीप्लायर। उन्होंने कहा जैसे इन्वेस्टमेंट हुआ इनकम कई टाइम्स बढ़ जाएगा तुरंत, इमीडिएटली। क्लियर है? तो दिस इज स्टैटिक मल्टीप्लायर। लेकिन जब हम बात करें डायनेमिक मल्टीप्लायर, तो ये क्या होता है भाई, ये रिलेटेड होता है सीक्वेंस या पीरियड ऑफ मल्टीप्लायर से, ठीक है। मतलब इसका फॉर्मूला है चेंज इन इन्वेस्टमेंट होने से change in income into one plus B plus B square plus B cube plus dot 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 N का पावर एन। समराइज कर दें, वाई नीचे ले आए, ठीक है, तो delta I by delta Y बराबर one minus one by one minus B, ठीक है। ध्यान रखिएगा जो डायनामिक मल्टीप्लायर होता है कि ओवर द टाइम जो होगा ना वो कंजम्पशन डिक्रीज करता है, ये बताता है। ऊपर से दूसरी बात, डायनेमिक मल्टीप्लायर बेसिकली क्या कहता है ना कि इमीडिएट इफेक्ट नहीं पड़ता है, जैसे इन्वेस्टमेंट हुआ ना तो धीरे धीरे प्रभाव पड़ेगा, ठीक है, तुरंत प्रभाव नहीं बन जाता है इनकम पे। क्लियर है? तो these are the different multipliers in economics, है ना। मुझे उम्मीद है आपको यहां तक पूरा कंसेप्ट समझ में आया होगा। आ गया है तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट डे नए टॉपिक और नए और इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। आज कहीं तक धन्यवाद।